चंद्रावती गंज में व्रक्षों की कटाई जोरों से चल रही है एक तरफ जहां सरकार व्रक्षार उपन को महत्व दे रही है वहीं चंद्रावती गंज में हरे भरे पेडों की कटाई की जा रही है जिस पर किसी का भी ध्यान नहीं है चंद्रावती गंज में हरे भरे व्रक्षों की कटाई हो रही है जोहां इस समय सरकार हर जगर व्रक्षार उपन कर रही है साथी ग्रामेडों से भी व्रक्षार उपन करने की अफिल कर रही है लेकिन इस समय साविर तहसील के ग्राम चंद्रावती गंज में व्रक्षार उपन करना तो दूर हरे भरे व्रक्षों की कटाई की जा रही है लेकिन व्रक्षों की कटाई होता देख यहां के जन प्रतिनिध्यों ने भी चुप़ी साधली है ग्राम पंचायद भी इस ओर ध्यान नहीं दे रही तीन दिन पहले रात के अंधेरे का फाइदा उठा कर एक मकान मालिक द्वारा फलदार नारियल के व्रक्ष को काटा गया दूसरा काटनी के तयारी चल रही थी पूछने पर उसने कहा कि मेरे पास इसकी पर्मिशन है लेकिन सवाल यह है कि उसके पास पर्मिशन थी तो रात के अंधेरे में व्रक्ष क्यों काटा जबकि अधिकारियों को इसकी सूचना दे दी गई है लेकिन अभी तक कोई कारवाही नहीं की गई चंद्रावती गंज से जीतू कुमावत की रिपॉर्ट